हेलो एवरीवन, देखना शुरू कर चुके हैं आप अपना चैनल science classes. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं chapter human endocrine system. Chapter का नाम है केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन। कैसे कैसे केमिकल्स वर्क करते हैं हमारी बॉडी में, कौन-कौन सी ग्लैंड्स होती हैं, एक एक करके उनके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। एक सिंगल वन शॉट वीडियो पूरे चैप्टर का। नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर अपकमिंग बोर्ड एग्जामिनेशन में जाने वाले हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। आइए सीधे बढ़ते हैं चैप्टर की तरफ। चैप्टर सबसे पहला हिस्सा इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम बात करते हैं इन केमिकल कोऑर्डिनेशन के फ़ायदे क्या हैं, यानी कि इनके सिग्निफिकेंसेस की। जैसे हमने पढ़ रखा है नर्वस सिस्टम में नर्व सेल्स हमारी पूरी बॉडी में कनेक्टेड होती हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी जगहें होती हैं जहाँ पे ये नर्व सेल्स इंटरवेट नहीं कर पाती हैं, हर सेल तक ये खबर नहीं पहुँचा पाती हैं। तो उस केस में क्या देखने को मिलता है, सेलुलर फंक्शन को कंटिन्यूअस रेगुलेट रखने की ज़रूरत होती है। तो अगर खुद एक जगह से नहीं पहुंच पा रहा है तो उसको अल्टरनेट ऑप्शंस रखने होते हैं, अल्टरनेट पोस्ट अपॉइंटेड की जाती हैं। जैसे अगर हम बात करें प्राइम मिनिस्टर, तो प्राइम मिनिस्टर लोकल लेवल तक एडमिनिस्ट्रेशन नहीं कर पाता है, इसलिए सब लेवल पे अलग-अलग ऑफिसर्स डिवाइड कर दिए जाते हैं ताकि हर स्टेप्स को रेगुलेट किया जा सके। सेम एज सेलुलर फंक्शन को रेगुलेट करने के लिए हर जगह नर्व फाइबर्स वर्क नहीं कर पाते हैं, इसलिए यहाँ पे रोल देखने को मिलता है endocrine system का। ये endocrine system अपना काम किससे निकलवाते हैं? हार्मोन से। सारी जिम्मेदारी सौंप देते हैं हार्मोन से। ये integrated with the neural system, मतलब ये अटैचमेंट जुड़ा हुआ देखने को मिलता है किसके साथ? न्यूरल सिस्टम के साथ खुद इंटीग्रेट होके चेंजेस काज करता है। अगर हम यहाँ पे बात करें हार्मोन्स की, तो सबसे पहला खोजा गया हार्मोन है सिक्रेटिन। सिक्रेटिन पहला हार्मोन जो डिस्कवर किया गया था, टर्म हार्मोन दिया गया था ई एच स्टार्लिंग के द्वारा, और वर्ल्ड diabetes डे सेलिब्रेट किया जाता है फोर्टीन्थ नवंबर में। Diabetes डे हमने यहाँ पे जिक्र इसलिए किया है क्योंकि ये वाला जो डे है स्पेशली हार्मोन्स की कमी की वजह से होने वाली बीमारी है diabetes, इसलिए हमने यहाँ पे इसका जिक्र किया है फोर्टीन्थ नवंबर। वैसे आने वाला भी है मंथ, फोर्टीन्थ नवंबर को एक और डे मनाया जाता है चिल्ड्रंस डे के नाम से। उम्मीद है याद भी होगा सबको, तो कोरिलेट करके याद रख लेना। सेम डे पे क्या मनाया जाता है? चिल्ड्रन डे मनाया जाता है।
आगे हम अगर बात करें यहाँ पे तो एंडोक्राइन ग्लैंड और हार्मोन्स, एंडोक्राइन ग्लैंड्स और हार्मोन्स का आपस में रिलीजन कैसे देखने को मिलता है। एंडोक्राइन ग्लैंड्स वो थैलियाँ जो डक्टलेस होती हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड मतलब ये एक थैली है अगर, तो इस थैली से कोई ऐसी पाइप नहीं लगी है कि जिसको भेजना है वहाँ तक जाए। ये पाइप सिस्टम यहाँ पे नहीं होता है, यहाँ पे ये पाइप्स हटे हुए देखने को मिलती हैं, सिर्फ क्या होती हैं, ग्लैंड्स। ग्लैंड्स ने रिलीज कर दिया तो ये सिक्रीट करती हैं। क्या सिक्रीट करती हैं? केमिकल्स, उनको हम बोलते हैं हार्मोन्स। डक्टलेस ग्लैंड होती हैं, ये सिक्रीट करती हैं हार्मोन्स। हार्मोन्स की अगर हम पैटर्न की बात करें तो रेगुलेट करने के लिए जो हमारे फिजियोलॉजिकल बॉडी के फंक्शंस होते हैं, मतलब हमारे बॉडी की एक्टिविटीज़, केमिकल चेंजेस, इन सब के लिए दो सिस्टम कोऑर्डिनेट करते हैं एक साथ। एक है एंडोक्राइन सिस्टम और दूसरा है न्यूरल सिस्टम। ये दोनों सिस्टम वर्क करते हैं। अगर हम बात करें न्यूरल सिस्टम में तो ये point to point rapid coordination होता है, बहुत तेज कि डायरेक्ट ब्रेन ने मैसेज भेजा और मसल ने रिस्पॉन्स किया। लेकिन जब हमें इन्वायरमेंट मतलब, अ, जहाँ पे नर्व सेल्स नहीं पहुँच पाती हैं वहाँ पे केमिकल्स के थ्रू मैसेज सप्लाई या मैसेज चेंजेस की ज़रूरत होती है। जैसे एग्जाम्पल्स पैटर्न पे हम बात करें तो हार्मोन्स के सहारे हम बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म कराते हैं, इसको हम इंक्लूड करते हैं एंडोक्राइन सिस्टम में, और ये थोड़ा टाइम टेकिंग होते हैं comparison to the neural system, वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से परफॉर्म करते हैं एक्शंस। इनवर्टिब्रेट्स में कुछ हार्मोन्स पाए जाते हैं, जबकि वर्टिब्रेट्स में यानी कि हमारी बॉडी में बहुत सारे हार्मोन्स देखने को मिलते हैं। हार्मोन्स की अगर हम बात करें तो हार्मोन्स की क्लासिकल डेफिनेशन मेंशन की जाती है कि वो केमिकल जो एंडोक्राइन ग्लैंड से प्रोड्यूस किए जाते हैं और रिलीज करते हैं, रिलीज होते हैं किसमें, ब्लड में, और फिर ब्लड से ट्रांसपोर्ट होते हैं दूर लोकेटेड टारगेट ऑर्गन पे। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, हार्मोन टारगेट ऑर्गन पे ही वर्क करता है, जिसके लिए कोड रिलीज किया गया वही कोड रीड कर पाता है। तो ये स्पेसिफिक टारगेट पे या ऑर्गन के बेस्ड होते हैं, इनमें भी same like enzyme user specific term लगा होता है। अगर हम साइंटिफिक डेफिनेशन की बात करें तो हार्मोन प्रोड्यूस होते हैं किसमें, ट्रेस अमाउंट में। ट्रेस का मतलब होता है वेरी लिटिल, बहुत ही कम मात्रा में ये रिलीज आउट होते हैं। एक्ट करते हैं एज एन इंटरसेलुलर मैसेंजर, मतलब एक सेल से दूसरी सेल के बीच में मैसेंजर की तरह वर्क करते हैं। और हार्मोन्स क्या होते हैं, नॉन न्यूट्रिएंट केमिकल होते हैं, ये डाइजेस्ट नहीं होते हैं कि आपको एनर्जी दे सकें, ये नॉन न्यूट्रिएंट इन नेचर होते हैं।
इंटरसेलुलर मैसेंजर की तरह काम करते हैं और बहुत कम मात्रा में रिलीज होते हैं, डायरेक्ट ब्लड में रिलीज कर दिया जाता है। चूँकि ये बॉडी के अंदर रिलीज किए जाते हैं, इनसाइड द सिक्रीशन होता है, इसी वजह से इनको हम एंडोक्राइन ग्लैंड्स बोलते हैं। हार्मोन्स इनके थ्रू रिलीज किए जाते हैं। अब बात करें अगर हम ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम की, तो हम इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं एक एक करके। Hypothalamus, pineal gland, pituitary gland. Pituitary gland की स्पेसिफाइड लोकेशन यहाँ पे देखने को मिलती है आपकी। Pituitary gland, thyroid and parathyroid gland, thymus gland, pancreas, adrenal, testis male body में देखने को मिलता है और ओवरी फीमेल बॉडी में। लोकेशंस एंडोक्राइन ग्लैंड की ये देखने को मिलती हैं। कुछ और ऑर्गन होते हैं डिफ्यूज टिश्यूज़ के पास पाए जाते हैं जो अलग-अलग काम कर रहे होते हैं, लेकिन इन केस ऑफ इमरजेंसी कुछ हार्मोन्स भी रिलीज कर सकते हैं। जैसे हम बात करें गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की, हार्ट की, लीवर। हाँ, हार्ट और लीवर भी हमारा एज एन एंडोक्राइन ग्लैंड तो नहीं बोल सकते, बट हाँ कुछ हार्मोन्स इनकी सेल्स के थ्रू सिक्रीट होते हैं, इंक्लूडिंग the kidney. तो हम एक एक करके इनके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन लेंगे जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती रहेगी। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले कहाँ से, हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड से। हाइपोथैलेमस की लोकेशन की बात करें तो ये जो ब्रेन का सिस्टम होता है इसके लोअर एंड पे थैलेमस जोन प्रेजेंट होता है, इसके नीचे वाली जो लेयर होती है इसको बोलते हैं हम हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस कंटेन करता है बहुत सारे groups of neurosecretory cells. Neurosecretory cells बहुत सारी यहाँ पे पाई जाती हैं जो न्यूरल मैसेज के अकॉर्डिंग सिक्रीशन करती हैं केमिकल्स का। ये सेल्स बोली जाती हैं न्यूक्लियाई, जो प्रोड्यूस कर सकती हैं हार्मोन। और हार्मोन यहाँ पे जो रिलीज होता है ये किसी प्रॉपर फंक्शन को रेगुलेट नहीं करता है, ये एक्चुअली कंट्रोलिंग हार्मोन्स रिलीज करते हैं जो कंट्रोल करते हैं अदर ग्लैंड के फंक्शन को। अदर ग्लैंड के फंक्शन कंट्रोल होने की वजह से इसको बोलते हैं हम master of master gland, master of master gland. Master gland जो होती है ये होती है pituitary. कैसे या क्यों होती है अभी हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। ये स्पेशली pituitary ग्लैंड की सिंथेसिस और सिक्रीशन को कंट्रोल करते हैं। और हाइपोथैलेमस जो pituitary ग्लैंड है ये इंक्लोज्ड होती है, घिरी हुई पाई जाती है एक बोनी कैविटी में। बोनी कैविटी मतलब हड्डी की एक कैविटी होती है, इसमें pituitary ग्लैंड पाई जाती है। तो बोनी कैविटी को क्या बोलते हैं हम, सेला टर्सिका। सेला टर्सिका इस कैविटी का नाम है जिसमें pituitary ग्लैंड लोकेटेड होती है। हार्मोन्स की बात करें तो रिलीजिंग हार्मोन्स ये ऑर्डर करते हैं कि तुम अब रिलीज करो मटेरियल। तो यहाँ पे देखने को मिलता है G N R H releasing hormone के एग्जाम्पल में गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन बोलते हैं इनको। ये पिट्यूटरी ग्लैंड को टारगेटेड होते हैं, ज़्यादातर कंट्रोल ये पिट्यूटरी ग्लैंड को करते हैं और पिट्यूटरी ग्लैंड फिर बाकी ग्लैंड्स को कंट्रोल करती है। इसीलिए pituitary ग्लैंड को हम मास्टर ग्लैंड बोलते हैं क्योंकि बाकी ग्लैंड के फंक्शन को रेगुलेट करती है। अब रेगुलेट pituitary ग्लैंड को कौन कर रहा है? हाइपोथैलेमस, इसीलिए इसको मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। इसके अलावा इनहिबिटिंग हार्मोन्स भी रिलीज करते हैं, जैसे सोमैटोस्टैटिन। सोमैटोस्टैटिन हार्मोन्स ये इनहिबिटिंग हार्मोन्स होते हैं, pituitary ग्लैंड को टारगेट करते हैं। रिलीज करने की बजाय ये क्या करते हैं? इनहिबिट करने में हेल्प करते हैं। जैसे मटेरियल रिलीज हो रहा है, अब रोकना है तो रोकने के लिए सोमैटोस्टैटिन रिलीज कर देंगे और मटेरियल का जो फ्लो था pituitary ग्लैंड के हार्मोन्स का रिलीज वो रुक जाएगा। लोकेशन कुछ ये देखने को मिलती है, ये रीजन होता है हाइपोथैलेमस का। हाइपोथैलेमस रीजन से जुड़ा हुआ ये हिस्सा स्टॉक और यहाँ पे ये पूरी ग्लैंड आपको देखने को मिलती है। ये पी मटर के दाने के बराबर होती है, छोटे से हिस्से होती हैं, इसको बोलते हैं pituitary. Pituitary ग्लैंड में हाइपोथैलेमस की बात करें तो हाइपोथैलेमस कनेक्ट करता है थ्रू पोर्टल सर्कुलेशन। ये देखो एक पोर्टल सर्कुलेशन मेंशन किया गया है यहाँ पे, मल्टीपल नंबर ऑफ वेसल्स की प्रेजेंस होती है। मैसेज सिग्नल डायरेक्टली यहाँ पे आता है और यहाँ से फिर पहुँचता है कहाँ पे? Pituitary के हिस्से में। तो हाइपोथैलेमस pituitary ग्लैंड के जो आगे वाला फ्रंट, बाहर वाला हिस्सा क्या बोला जाएगा? इंटीरियर, और पीछे वाला हिस्सा पोस्टीरियर। तो बाहर का जो हिस्सा है एंटीरियर pituitary, ये एक पोर्टल सर्कुलेशन से कनेक्टेड है, किसके? जो इसकी नर्व सेल्स प्रेजेंट हैं। लेकिन जो बैक हिस्सा है इसकी बात करें तो हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन्स डायरेक्टली कनेक्ट करते हैं, यहाँ पे किसी पोर्टल सर्कुलेशन की ज़रूरत नहीं होती है पीछे वाले हिस्से में। तो देखो यहाँ पे डायरेक्टली नर्व सेल अटैच होती है और इधर पोर्टल सर्कुलेशन के साथ अटैच होती है। अब यहाँ पे देखो बाहर की तरफ का हिस्सा एंटीरियर pituitary, इसको हम बोलते हैं पार्स डिस्टेल्स, बीच वाला हिस्सा पार्स इंटरमीडिया। अब पार्स डिस्टेल और पार्स इंटरमीडिया हमारी बॉडी में मिक्स्ड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं एडिनोहाइपोफाइसिस। बैक पोस्टीरियर pituitary का हिस्सा जो स्टोर और रिलीज करता है हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स। हाइपोथैलेमस के चूंकि डायरेक्टली नर्व सेल्स अटैच है तो सारा का सारा स्टोरेज और रिलीज हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स का कौन संभालता है? पार्स नर्वोसा, या इसको बोलते हैं हम न्यूरोहाइपोफाइसिस। तो हमारे पास मेजरली pituitary ग्लैंड के दो हिस्से दिखे, एक एडिनोहाइपोफाइसिस और दूसरा न्यूरोहाइपोफाइसिस। एडेनोहाइपोफाइसिस की अगर हम बात करें, यानी कि फ्रंट हिस्से की, जो पोस्टीरियर pituitary का हिस्सा है, इसमें हार्मोन्स जो रिलीज होते हैं सबसे पहले growth hormone. Growth hormone growth of the body के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। आप ग्रोथ लेवल की बात करें तो ग्रोथ का जो इफेक्ट होता है pituitary ग्लैंड से निकलने के बाद, सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपकी लंबाई में ग्रोथ करता है, बोन्स को इनलार्जमेंट करने में हेल्प करता है, मसल्स हों या कार्टिलेज हों उनके नंबर्स और साइज में इंक्रीमेंट में हेल्प करता है। इसके अलावा जो सॉफ्ट टिश्यूज होते हैं उनकी सेल डिवीजन को भी इंक्रीज करता है ताकि ज़्यादा डेंस स्ट्रक्चर फॉर्म हो सके। तो ग्रोथ मल्टीपल टाइप्स की देखने को मिलती है, सिर्फ एक लंबाई में ग्रोथ होना ही ग्रोथ हार्मोन का काम नहीं है। दूसरा हार्मोन रिलीज होता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब ये क्या है? टीएसएच। नाम में लिखा है थायराइड ग्लैंड को क्या कर रहा होगा? स्टिमुलेट कर रहा होगा। मतलब synthesis and secretion thyroid hormones का थायराइड ग्लैंड के थ्रू हो, इसको कौन प्रमोट कर रहा है? एडिनोहाइपोफाइसिस। दूसरा, अब ये एडिनोफाइसिस हाइपोफाइसिस हिस्सा किसका है? ये pituitary ग्लैंड का ही हिस्सा है। दूसरा हिस्सा है adrenocorticotropic hormone A C T H. Directly short form में लिखा हुआ देखने को मिल जाता है आपको क्वेश्चंस में जब आप इस पर ट्राई करेंगे तो। सिंथेसिस और सिक्रीशन करते हैं ये किसके? स्टेरॉयड हार्मोन्स के। कहाँ से? एड्रिनल कॉर्टेक्स से। तो ये एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन्स किसके लिए रिलीज किए गए? ताकि एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन्स रिलीज हो सकें। pituitary ग्लैंड अभी क्या कर रहा है? कंट्रोल कर रहा है दूसरों को। फिर अगला हिस्सा आता है गोनाडोट्रोपिन्स। ये स्टिमुलेट करते हैं गोनाडल एक्टिविटीज़ की। गोनाडल एक्टिविटीज़ में रिलीज होते हैं F S H and L H, यानी कि फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन और luteinising hormone. L H male में सिंथेसिस और सिक्रीशन ऑफ एंड्रोजेंस। एंड्रोजेंस में हमारे पास हार्मोन आता है टेस्टोस्टेरॉन। टेस्टोस्टेरॉन के रिलीजन में हेल्प करते हैं। फीमेल में इंड्यूस करते हैं ओवुलेशन। ओवुलेशन को इंड्यूस करते हैं ताकि ovule properly fully mature Graafian follicle से बाहर निकल सके। इसके अलावा कार्पस ल्यूटियम को ये मेंटेन करने में हेल्प करते हैं। एफएसएच की बात करें तो ये रेगुलेट करता है स्पर्मेटोजेनेसिस विद एंड्रोजन। ये स्पर्मेटोजेनेसिस यानी कि स्पर्म फॉर्मेशन को प्रमोट करता है, रेगुलेट करता है कि स्पर्म बन सकें। ये भी एंड्रोजन यानी टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन को रिलीज करने में हेल्प करता है। फीमेल बॉडी में बात करें तो ये ग्रोथ और डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं ओवेरियन फॉलिकल को। तो ओवेरियन फॉलिकल जो हैं वो प्राइमरी से सेकेंडरी स्टेज और टर्सरी फॉलिकुलर स्टेज तक ग्रो करती हैं with the help of FSH और एलएच की हेल्प से ओवोल्यूशन यानी कि ग्राफियन फॉलिकल का रैप्चर देखने को मिलता है और फिर एगसेल सेकेंडरी म्योसाइट्स स्टेज पे रिलीज होने के बाद यहाँ पे देखने को मिलती हैं कार्पस ल्यूटियम जो बचा हुआ हिस्सा है ग्रेफियन फॉलिकल के बाद उसको मेंटेन किया जाता है, क्योंकि वही प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स रिलीज करता है ड्यूरिंग the menstrual cycle. अगर इम्प्लांटेशन होता है तो इम्प्लांटेशन को सपोर्ट करता है, अदरवाइज अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ तो रैप्चर हो जाता है, डिजनरेट हो जाता है कार्पस ल्यूटियम। प्रोलैक्टिन, ये एक हार्मोन रिलीज होता है pituitary ग्लैंड के एडेनोहाइपोफाइसिस रीजन से, रेगुलेट करता है growth of mammary gland, mammary gland के साइज को, ग्रोथ को रेगुलेट करना और फिर मिल्क फॉर्मेशन में हेल्प करना, किसमें? मैमेरी ग्लैंड में। ये काम प्रोलैक्टिन देखता है। फिर एक हिस्सा और है मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, इसको समराइज्ड वे में एमएसएच बोलते हैं। ये पार्स इंटरमीडिया के थ्रू रिलीज होती है। ये एक्ट करते हैं melanocytes of the skin. Skin पे मेलानोसाइट सेल्स हो जाती हैं जिनकी वजह से हमारी बॉडी का कलर देखने को मिलता है, डार्क कलर, लाइट कलर, ये सब कुछ कौन कंट्रोल करती हैं? यही मेलानोसाइट सेल्स जो स्किन्स में पाई जाती हैं। इनको रेगुलेट करने का काम कौन कर रही हैं? Pituitary gland. Pigmentation of skin responsible होता है इसके लिए M S H, melanocyte stimulating hormone जो pituitary ग्लैंड रिलीज करती हैं, इसकी वजह से पिगमेंटेशन हमारा देखने को मिलता है। अगले हिस्से की बात करें तो हमें देखने को मिलेगा पोस्टीरियर pituitary का हिस्सा, पार्स नर्वोसा या न्यूरो हाइपोफाइसिस रिलीज करता है ऑक्सीटोसिन, नाम सुना होगा अच्छे से। एक्ट करता है स्मूथ मसल और स्टिमुलेट करता है कॉन्ट्रैक्शन। कब? During the child birth. Child birth के समय स्मूथ मसल पे एक्ट करता है ताकि प्यूबिक सिम्फाइसिस हो सके और चाइल्ड बर्थ के समय प्रॉब्लम्स ना देखने को मिले। Vigorous contraction of uterus at the time of child birth work करता है। इसके अलावा मिल्क इजेक्शन मैमरी ग्लैंड से ये प्रमोट करता है, तो मिल्क इजेक्शन प्रमोट करना इसका काम है, मिल्क का फॉर्मेशन करना प्रोलैक्टिन का काम है। याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। वाइसोपर्सिन या एडीएच या इसी को एंटी डायूरेटिक हार्मोन बोलते हैं, ये एक्ट करता है किडनी पे। अब किडनी पे ये एक्ट करेगा और स्टिमुलेट करेगा reabsorption of water. Reabsorption water और इलेक्ट्रोलाइट का बढ़ा देता है। कब? जब पानी की कमी बॉडी में फील होने लगती है और यूरिन के फॉर्म में पानी ज़्यादा जा रहा होता है तो ये रिलीज होके आता है और यूरिन को कंसंट्रेट कर देता है। डिस्टल ट्यूब्यूल्स जो डीसीटी होती हैं उनसे इलेक्ट्रोलाइट और वाटर को रीएब्जॉर्ब कराने में हेल्प करता है। Loss of water through the urine, urine अगर बार बार अर्ज हो तो मल्टीपल अर्जिंग को हम डायूरेसिस कंडीशन बोलते हैं। मल्टीपल अर्ज जब यूरिनेशन के लिए बार बार निकल के जाना पड़े, कंडीशन डायूरेसिस कहलाती है। उस समय यूरिन के थ्रू वाटर लॉस को घटाने का काम कौन करता है? यही वैसोप्रेसिन या फिर एडीएच हार्मोन।
pituitary gland की बात करें तो तीन part, pars distalis, pars intermedia and pars nervosa. Summarise way में हमें देखने को मिलेगा नर्वोसा दो हार्मोन रिलीज कर रहे हैं, एडीएच और ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन पार्चुरेशन यानी चाइल्ड बर्थ के समय वर्क कर रहा है, हेल्प कर रहा है, और ये वाटर और इलेक्ट्रोलाइट को रीअब्जॉर्प्शन में हेल्प कर रहा है। कौन सा? एंटीडायोरेटिक हार्मोन्स। ये सिंथेसाइज्ड किए गए थे बाय हाइपोथैलेमस। पार्स नर्वोसा के जो हार्मोन्स हैं ये कौन सा सिंथेसाइज कर रहा था? हाइपोथैलेमस बना रहा था। पार्स इंटरमीडिया एक ही हार्मोन रिलीज करता है, एमएसएच यानी कि मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स। फिर बात करते हैं पार्स डिस्टेलिस की, यानी कि दोनों को मिला के हम एडेनोहाइपोफाइसिस बोलते हैं। मेनली ये छह ट्रॉपिक हार्मोन रिलीज करते हैं, जैसे GH growth hormone, thyroid stimulating hormone. ये जो हार्मोन्स हैं ये रेगुलेट कर रहे हैं। रेगुलेट किसको कर रहे हैं? Activities of peripheral endocrine glands. अलग अलग एंडोक्राइन ग्लैंड्स को, एफएसएच हो गया फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन या ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन या एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन या फिर थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये सब क्या कर रहे हैं? अदर ग्लैंड की एक्टिविटी को। जबकि जीएच, जीएच यानी कि ग्रोथ हार्मोन डेवलपमेंट कर रहा है किसमें? सोमैटिक टिश्यूज में। ये हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स के थ्रू रेगुलेट होते हैं, इनको कंट्रोल किया जाता है हाइपोथैलेमस के थ्रू, लेकिन हार्मोन्स हाइपोथैलेमस में सिंथेसाइज नहीं होते हैं। यहाँ पे बात करें पीनियल ग्लैंड, एक और ग्लैंड हमें देखने को मिलेगी जो मेलानिन रिलीज करती है, रेगुलेट करती है डायर्नल रिदम। इसके बारे में हम और डिटेल में जिक्र करेंगे अभी। बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करना, पिगमेंटेशन कलर को और हमारे इम्यून रिस्पॉन्स को कंट्रोल करने का काम कौन करती हैं? ये पीनियल ग्लैंड करती हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं अगली ग्लैंड की तरफ। उससे पहले इस ग्लैंड के डिसऑर्डर्स के बारे में पढ़ लेते हैं। डिसऑर्डर्स मतलब इसका कम सिक्रीशन या ज़्यादा सिक्रीशन। जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कहीं पे हाइपो, हाइपो का मतलब वो हार्मोन कम सिक्रीट हो पाया है, और हाइपर अगर दिख रहा है तो हाइपर का मतलब वो हार्मोन ज़्यादा सिक्रीट हो गया है। तो ज़्यादा होने पे या कम होने पे इनमें डिसऑर्डर्स देखने को मिलते हैं। जैसे अगर हम बात करें पिट्यूटरी dwarfism, बीमारी का नाम है, डिसऑर्डर कंडीशन क्या है? dwarfism. कब होती है? जब हाइपोसिक्रीशन होता है ग्रोथ हार्मोन। ग्रोथ हार्मोन क्या है? बॉडी की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन अगर ये कम रिलीज हुआ तो स्टंट ग्रोथ देखने को मिलेगी, ग्रोथ बढ़े नहीं हो पाएगी, dwarfism या बौनापन यहाँ पे देखने को मिलता है। अगला हिस्सा है गिग्नेटिज्म। गिग्नेटिज्म की बात करें तो hyper secretion of growth hormones की वजह से देखने को मिलता है। एबनॉर्मल ग्रोथ होती है बॉडी की, बिल्कुल राक्षस जैसे या दैत्य जैसे, जियांट जैसी बॉडी बन के तैयार हो जाती है, इसलिए इसको हम गिग्नेटिज्म बोलते हैं। इसके बाद देखने को मिलती है acromegaly. Acromegaly middle age duration की डिजीज़ है। हाइपर सिक्रीशन ये भी ग्रोथ हार्मोन की वजह से होती है, लेकिन गिग्नेटिज्म अर्ली एज यानी कि जन्म के समय से ही देखने को शुरुआत मिल जाती है, लेकिन acromegaly अचानक से मिडिल एज में ग्रोथ हार्मोन एक्सेस में रिलीज होने शुरू हो गए। अब इसकी वजह से क्या होता है, सीरियस कॉम्प्लिकेशंस आपको देखने को मिल सकते हैं मिडिल एज में। प्री मैच्योर डेथ भी देखने को मिल सकती है अगर इसको समय रहते ना रोका जाए तो। ये डिजीज़ हार्ड होती है, मुश्किल होती है पहचान पाना, डायग्नोज कर पाना अर्ली स्टेज में, शुरुआत में, क्योंकि जब ये इफेक्टेड होती है often goes undetected for many year, जब तक एक्सटर्नल फीचर, अंदर अगर कुछ साइज में बढ़ रहा है तो हमें पता नहीं लगता है जब तक बाहर से एक्सटर्नल फीचर ना देखने को मिले। अचानक से आपके डिसफिगरमेंट देखने को मिलेंगे, जा बोन बड़ी हो जाएंगी, कान की हड्डियां बड़ी होने लगेंगी, इंटरनल बोन्स या आउटर बोन्स में आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। इसकी वजह से आपके फेस को डिसफिगरमेंट, अ, देखने को मिलेगा और बहुत सारे यहाँ पे आपको हार्मफुल इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। acromegaly में ये डेथ को लीड कर सकता है अर्ली स्टेज में डिटेक्ट करके इसका उपचार ना किया गया। फिर एक कंडीशन देखने को मिलती है diabetes इंसिपिडस। ये हाइपोसिक्रीशन ऑफ एडीएच की वजह से देखने को मिलती है। डायूरेसिस की कंडीशन में वाटर एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, लेकिन अगर ये कम सिक्रीट हुआ तो डिमिनिश्ड एबिलिटी देखने को मिलेगी किडनी की, वाटर बचा पाने की, पानी नहीं बचा पाएगा, जिसकी वजह से वाटर के साथ साथ लॉस होगा इलेक्ट्रोलाइट्स का और डिहाइड्रेशन लीड होगा। डिहाइड्रेशन लीड होगा और साथ में ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स भी कुछ बाहर चले जाते हैं, इसलिए हाइपर ग्लाइसेमिक कंडीशन को हम diabetes इंसिपिडस बोलते हैं। हमारी बॉडी में जब ग्लूकोज के अमाउंट कम हो जाते हैं। अगली ग्लैंड है pineal gland. Pineal gland locate होती है dorsal side of the fore brain. Fore brain के पीछे साइड हिस्से में आपको नजर आती है। ये कुछ स्ट्रक्चर होती है, ये आपका फोर ब्रेन हिस्सा है, इसके पीछे यहाँ पे साइज में स्मॉल पैटर्न पे नज़र आती है। डे लाइट पीरियड और डार्क पीरियड का स्टिमुलेशन और इनहिबिशन दोनों इनके थ्रू कंट्रोल किए जाते हैं। हार्मोन ये रिलीज करते हैं मेलेटोनिन। बेसिक फंक्शन होता है 24 आवर डाययूरनल रिदम बॉडी का मेंटेन करना, यानी कि स्लीप वेक साइकिल को मेंटेन करना। ये बॉडी के मेटाबॉलिज्म को, टेम्परेचर को, पिगमेंटेशन को, मेंस्ट्रुअल साइकिल और डिफेंस कैपेबिलिटीज़ को रेगुलेट करते हैं। ये टोटल चार मेन रेगुलेशन पैटर्न इनके देखने को मिलते हैं पीनियल ग्लैंड्स के। अगली ग्लैंड है थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड में दो सब टाइप्स ऑफ सेल्स देखने को मिलेंगी, एक फॉलिकल्स और एक पैराफॉलिकल्स। पैराफॉलिकल के बेसिस पे यहाँ पे सिक्रीट देखने को मिलेंगे आपको पैराथार्मोन्स, जो ब्लड कैल्शियम लेवल को घटाने का काम करते हैं। इसके अलावा फॉलिकल्स सिक्रीट करती हैं टी थ्री और टी फोर थायरॉक्सिन हार्मोन्स, जो रेगुलेट करते हैं basal metabolic rate, development of maturation of central nervous system, erythropoiesis, metabolism और मेंस्ट्रुअल साइकिल। इनके बारे में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। यहाँ पे थायराइड ग्लैंड स्पेशली प्रेजेंट कहाँ पे देखने को मिलती है, ये आपका वोकल कार्ड है, नेक रीजन में पाई जाती हैं। अगर हम बात करें ये बॉडी है तो हमारे इस पोजीशन पे इनकी लोकेशन देखने को मिलेगी। गर्दन से फ्रंट की तरफ आप टच करके इनको कुछ इस तरह से देख सकते हैं। यही थायराइड ग्लैंड होती हैं, दो लोब्स में मेनली बटी होती हैं, इसलिए इसको बोलते हैं हम बाई लोब्ड स्ट्रक्चर होती है। कनेक्ट होती है through the thin flap of connective tissues. यहाँ पे एक पतले फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर से ये कनेक्टेड होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, इस्थमस। ये हिस्सा इस्थमस के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें, ये लोब जो स्ट्रक्चर हैं इनमें देख रहे होंगे आप छोटे-छोटे से फॉलिकल्स पाए जाते हैं। तो फॉलिकल सेल्स से बने होते हैं जो इंक्लोज करते हैं एक कैविटी, किसमें, स्ट्रोमल टिश्यूज़ में। स्ट्रोमल टिश्यूज़ में एक कैविटी में स्टोर देखने को मिलते हैं। आयोडीन क्या होता है यहाँ पे, इसेंशियल होता है इन हार्मोन्स के, इनकी ग्लैंड के जो हार्मोन सिंथेसिस होते हैं उनके लिए थायराइड ग्लैंड में। नंबर्स की बात करें तो टोटल एक नंबर आपको देखने को मिलते हैं थायराइड ग्लैंड। हार्मोन्स मेनली जो रिलीज होते हैं ये होते हैं टी फोर थायरॉक्सिन, या इसको बोलते हैं हम टेट्रा। टेट्रा चार को रिप्रेजेंट करता है आयोडीन, आयोडो को, एंड थायरोनिन थायराइड ग्लैंड से रिलीज होते हैं। तो टी फोर टेट्रा आयोडोथायरोनिन और टी थ्री रिप्रेजेंट करता है ट्राई आयोडोथायरोनिन। फंक्शंस की बात करें तो ये बेसल मेटाबॉलिक रेट को कंट्रोल करते हैं। इसके अलावा कंट्रोल करते हैं मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, यानी कि जो केमिकल कन्वर्जेंस हमारी बॉडी में हो रहे हैं मेनली कौन कंट्रोल कर रहा है, यही थायरॉक्सिन हार्मोन्स। मेंटेन करते हैं वाटर और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस। इसके अलावा मैचुरेशन और डेवलपमेंट सेंट्रल नर्वस सिस्टम का देखने को मिलता है। सपोर्ट करते हैं प्रोसेस ऑफ आरबीसी फॉर्मेशन, ये आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स के फॉर्मेशन को सपोर्ट करते हैं। प्रोसेस बोली जाती है एरिथ्रोपोएसिस और रेगुलेट करते हैं ये मेंस्ट्रुअल साइकिल को। Next one is a thyrocalcitonin, TCT summarise form में लिखते हैं। ये एक प्रोटीन का बना हुआ हार्मोन देखने को मिलता है।
इसका काम है ब्लड कैल्शियम लेवल को क्या करना, रेगुलेट करना। अगर इंक्रीज हो गया है तो इसको घटाना। अगर थायराइड ग्लैंड की बात करें तो इनके डिसऑर्डर में हमें देखने को मिलता है हाइपोथायरॉयडिज्म, यानी कि कम थायराइड ग्लैंड का रिलीज होना। यह कब हो सकता है? जब आयोडीन की कमी देखने को मिले। कब? हमारे डाइट में। तो हमारे डाइट में अगर ये कमी देखने को मिल रही है तो कंडीशन काज हो सकती है कि हमें हाइपोथायरॉयडिज्म देखने को मिले अगर आयोडीन हमें नहीं मिल रहा है तो। तो आयोडीन अगर कम लिया हमने, कब? डाइट के समय या प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन में बच्चे को नहीं मिल पाया क्योंकि माँ ने आयोडीन नहीं खाया प्रॉपरली, तो ये समस्या हो सकती है। काजिंग देखने को मिलती है goiter, पहली कंडीशन। अगर आयोडीन की कमी हुई तो इनलार्जमेंट हो जाता है थायराइड ग्लैंड का, थायराइड ग्लैंड की साइज काफ़ी बढ़ी जाती है और इस तरह से गले का रीजन स्वेल अप कर जाता है, इसको बोलते हैं हम goiter. अगली डिजीज़ है क्रेटिनिज्म। क्रेटिनिज्म में देखने को मिलता है स्टंड ग्रोथ, ग्रोथ अचानक से रोक दी जाती है। मेंटल रिटार्डेशन केस देखने को मिलता है, लो इंटेलिजेंस क्वेशेंट हो जाता है, स्किन एबनॉर्मल हो जाती है और डीफ म्यूटिज्म की कंडीशन देखने को मिल सकती है। मतलब सुनने और देखने में काफ़ी सारी समस्याएं यहाँ पे देखने को मिल सकती हैं। ये कुछ पैटर्न आपको देखने को मिलता मिलती हैं। ग्रोथ बिल्कुल स्टंड हो जाती है। एडल्ट वुमेन की बात करें, मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो जाती है अगर हाइपोथायरॉयडिज्म की कंडीशन होती है तो। नेक्स्ट बात करें हम हाइपरथायरॉयडिज्म की। अगर थायराइड रिलीज ज़्यादा हो गया, कब हो सकता है? कैंसर हो जाए अगर थायराइड ग्लैंड में तब, या फिर नोड्यूल्स फॉर्म हो जाते हैं थायराइड ग्लैंड में, तब ये कंडीशन देखने को मिलती है। कंडीशन की वजह से डिजीज़ देखने को मिलती है एक्सोप्थैल्मिक goiter, या इसको हम ग्रेविस डिजीज़ बोलते हैं। इस कंडीशन में थायराइड ग्लैंड का साइज बढ़ जाता है, प्रोटंडस आईबाल, आँख निकली हुई सी नज़र आती है, बीएमआर बढ़ जाता है और वेट लॉस कंडीशन देखने को मिलती है। ये कुछ कंडीशन आपको नज़र आती है, बॉडी की आंखें बाहर निकली हुई नज़र आती हैं, ये फॉर्म कंडीशन आपको नज़र आती है। अगली ग्लैंड की बात करें तो इसी के सपोर्टेड ग्लैंड पाई जाती है, पैराथायरॉयड ग्लैंड चार नंबर में पाई जाती है। ये ठीक थायराइड ग्लैंड के बैक साइड में नोड्स लाइक स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होती हैं, लोब्स लाइक। ये पैराथायरॉयड ग्लैंड है, टोटल चार नंबर में पाई जाती हैं। इनकी लोकल लोकेशन की बात करें तो थायराइड ग्लैंड के पीछे पाई जाती हैं। पैराथार्मोन सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं कैल्शियम होम्योस्टेसिस में। इसके पहले हमने यहाँ पे जिक्र किया था कि जो थायरोकैल्सीटोनिन हार्मोन है उसका काम है कैल्शियम को रेगुलेट करना, सपोर्ट करता है थायरोकैल्सीटोनिन को पैराथार्मोन।
बेसिक फंक्शंस की बात करें तो हार्मोन यहाँ पे पैराथायरॉयड हार्मोन या पीटीएच हार्मोन यहाँ से रिलीज होते हैं। पेप्टाइड्स इन नेचर होते हैं, इंक्रीज करते हैं level of calcium, hyper calcemic condition को काज करते हैं, एक्ट करते हैं बोन पे और स्टिमुलेट करते हैं process of bone reabsorption. Dissolution या डीमिनरलाइजेशन की कंडीशन बोली जाती है, जिसमें प्रॉपरली डिजॉल्व फॉर्म हो जाता है कैल्शियम आयन अपने कंपोजिशन के साथ और मिनरल्स फॉर्म से रिलीज होके एक कंपोजिट स्ट्रक्चरल फॉर्म में बन जाता है। इस कंडीशन में हम देखते हैं स्टिमुलेट या reabsorption of calcium plus ion renal tubules में देखने को मिलता है, ताकि रेनल ट्यूब्यूल्स से भी ये बाहर ना जाए। इसके अलावा कैल्शियम आयन का एब्जॉर्प्शन डाइजेस्टेड फूड से तेज़ी से होने लगता है। ये कंट्रोल कौन करते हैं? पैराथायरॉयड ग्लैंड। पैराथायरॉयड ग्लैंड के बाद आता है thymus ग्लैंड। लोकेशन की बात करें तो ये आपके इस लोकेशन पे पाई जाती है। कहाँ पे? दोनों के साइड जो वर्टिब्रा है, वर्टिब्रा के बैक साइड से बिहाइंड में वर्टिब्रल कॉलम है, फ्रंट पे स्टर्नम है। स्टर्नम जहाँ पे एंड हो रहा होता है उसी के जस्ट नीचे हार्ट लोकेट कर रहा होता है। हार्ट से निकल के एओर्टा जा रही होती है। एओर्टा से जस्ट टच्ड पैटर्न पे देखने को मिलता है बिटवीन द लंग्स और स्टर्नम के पीछे वेंट्रल साइड ऑफ एओर्टा में ये पाया जाता है। डीजनरेट कर जाता है ओल्ड एज में। इसकी वजह से इम्यून रिस्पॉन्स जो होता है वो क्या हो जाता है? कमज़ोर हो जाता है बुढ़ापे में। थाइमोसिन्स हार्मोन रिलीज करते हैं जो पेप्टाइड इन नेचर होता है। एक ही नंबर्स में ये ग्लैंड पाई जाती हैं। ये इनका कुछ शेप देखने को मिलता है। बहुत ज़्यादा ये टी लिम्फोसाइट की डिफ्रेंसिएशन में रोल प्ले करते हैं। इसकी वजह से सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी देखने को मिलती है। इसके अलावा ये प्रमोट करते हैं प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज़, एंटीबॉडीज़ के प्रोडक्शन को प्रमोट करते हैं। फिर there by humoral immunity body में, ह्यूमन बॉडी में इम्यूनिटी इनकी वजह से जनरेट हो जाती है। नेक्स्ट अगली ग्लैंड की बात करें तो ग्लैंड है कौन सी? Adrenal gland. Adrenal gland कहाँ पाई जाती है? Kidney के ऊपर। ये कैप लाइक स्ट्रक्चर होती है फ्लैप पैटर्न पे। अगर इसको कट करें तो जैसे पपीता देखा है, पपाया कट करते हैं, अंदर से ऐसा ही स्ट्रक्चर दिखता है। एक इनर वॉल वाइट कलर की मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होती है, बीच में पल्प गूदा जो खाते हैं और बाहर की तरफ एक ग्रीन कलर की मेम्ब्रेन। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। एड्रिनल ग्लैंड को कट करने के बाद ट्रिपल लेयर्ड होती हैं। एड्रिनल अंदर वाला जो हिस्सा होता है इसको मेडुला बोलते हैं, जिसमें बीज पाए जाते हैं। बाकी तीनों मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर एड्रिनल कॉर्टेक्स का हिस्सा होती हैं। एड्रिनल कॉर्टेक्स की अगर हम बात करें तो एड्रिनल कॉर्टेक्स 80 टू 90 परसेंट हिस्सा कवर करता है और इसके तीन जोन्स डिविडेंड पैटर्न पे देखने को मिलते हैं। पहला है जोना ग्लोमेरुलोसा, आउटर लेयर होती है, जोना फैसिकुलेटा मिडिल लेयर होती है और जोना रेटिकुलरिस इनर लेयर होती है। Outer layer mineralocorticoid hormone release करती है, zona fasciculata glucocorticoid hormones release करती है और जोना रेटिकुलरिस सिक्रीट करती है सेक्सोकॉर्टिकॉइड, सेक्स कॉर्टिकॉइड हार्मोन्स। इनके बारे में अभी हम डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एड्रिनल ग्लैंड की। ये पेयर के फॉर्म में पाई जाती है, anterior part of the kidney पे लोकेट करती है। एड्रिनल कॉर्टेक्स का पहला हिस्सा है zona glomerulosa, outer layer. Main hormone glucocorticoid का कौन सा है? कार्टिसोल। ये ग्लूकोनियोजेनेसिस, लाइपोलिसिस और प्रोटियोलिसिस। प्रोटियोलिसिस का मतलब प्रोटीन का ब्रेकडाउन है, लाइपोलिसिस का मतलब लिपिड का ब्रेकडाउन है और ग्लूकोनियोजेनेसिस का मतलब है ग्लाइकोजन से, ग्लाइकोजन जो लीवर में स्टोर्ड है उससे ग्लाइकोजन से कन्वर्ट करना किसको? ग्लूकोज को। ग्लूकोनियोजेनेसिस मतलब ग्लाइकोजन से ग्लूकोज का बनना, इसको रोल प्ले में लेके आता है कौन? कार्टिसोल। तो कार्टिसोल की बेसिकली बात करें तो ये कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को भी कंट्रोल करता है, किडनी के फंक्शंस को भी, प्रोटियोलिसिस प्रोटीन्स के ब्रेकडाउन को, आरबीसी के प्रोडक्शन को और ग्लूकोनियोजेनेसिस या लाइपोलिसिस यहाँ पे लीवर सेल्स में फंक्शनेट करता है। इतने सारे बढ़िया से काम ये बेचारा अकेले करता है। अगली बात करें जोना रेटिकुलरिस की। जोना रेटिकुलरिस सबसे इनर लेयर होती है, एंड्रोजेनिक स्टेरॉयड इन नेचर होती है, ये प्ले करती है growth of axial hair. Axial hairs की बात करें तो हम बात कर रहे हैं आर्मपिट की, हाथों के और बॉडी के नीचे जो हेयर्स प्रेजेंट होते हैं आर्मपिट में, उनको हम एक्सियल हेयर्स बोलते हैं। प्यूबिक हेयर्स जो लोअर बॉडी में पाए जाते हैं और फेशियल हेयर्स ड्यूरिंग प्यूबर्टी जैसे बियर्ड एंड मुस्टैचेस का डेवलपमेंट, ये आपको इन हार्मोन्स की वजह से देखने को मिलता है। फिर अगले पैटर्न की बात करें, लास्ट जो जोना फैसिकुलेटा मिडिल लेयर थी, ये मेजर मिनरलोकॉर्टिकॉइड इसका देखने को मिलता है एल्डोस्टेरॉन। एल्डोस्टेरॉन हार्मोन्स के बहुत सारे काम आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं, ये स्टिमुलेट करता है reabsorption of sodium ion and water और एक्सक्रीशन करता है पोटेशियम आयन और फॉस्फेट आयन का, मतलब सोडियम और वाटर को बाहर से अंदर से बाहर की तरफ लाना, किसको, सोडियम और वाटर को अंदर से बाहर लाना और बाहर से के प्लस और फॉस्फेट को क्या करना, अंदर की तरफ भेजने का काम एल्डोस्टेरॉन करते हैं। एल्डोस्टेरॉन हार्मोन्स रिलीज कंट्रोल करते हैं किडनी के फंक्शंस को। ये हेल्प करते हैं मेंटेन करने में इलेक्ट्रोलाइट्स के बैलेंस को, बॉडी फ्लूइड के वॉल्यूम को। इसके अलावा ऑस्मोटिक प्रेशर और ब्लड प्रेशर भी इनकी हेल्प से कंट्रोल किया जाता है। ये प्रोड्यूस करते हैं एंटी इन्फ्लामेटरी रिएक्शंस और सप्रेस करते हैं इम्यून रिस्पॉन्स। अगर इम्यूनिटी रिस्पॉन्स की वजह से एलर्जिक कंडीशन फॉर्म हुई है तो उसको भी ये सप्रेस करते हैं, यानी कि घटाते हैं। इसके अलावा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट को ये स्टिमुलेट करते हैं, बढ़ाने में हेल्प करते हैं, आरबीसी के प्रोडक्शन को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा ये cellular uptake of utilization of amino acids को मेंटेन करते हैं, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को एंड द किडनी फंक्शंस, और ये किडनी फंक्शंस को भी मेंटेन करते हैं। तो इतना काम इनके जिम्मे देखने को मिलता है of the hormones zona fasciculata. फिर बात करते हैं हम इनके डिसऑर्डर की। एड्रिनल ग्लैंड के डिसऑर्डर, पहले कॉर्टेक्स के हाइपोसिक्रीशन की, कि अगर कॉर्टेक्स हार्मोन कम देखने को मिले तो एक डिजीज़ हो जाती है, नाम है एडिसन्स डिजीज़। इनके सिम्टम्स की बात करें तो स्ट्रेस और फटीग बहुत देखने को मिलता है, हाइपर पिगमेंटेशन या ब्रॉन्जिंग ऑफ स्किन देखने को मिलती है, बिल्कुल जली हुई शरीर की स्किन हो जाती है, हाइपर पिगमेंटेशन देखने को मिलता है। इसके अलावा एक्यूट वीकनेस लगातार और हाइपोग्लाइसीमिया की कंडीशन देखने को मिलती है, यानी कि बॉडी में ग्लूकोज के लेवल कम हो जाते हैं। एनीमिया की कंडीशन भी फॉर्म हो सकती है। डिसऑर्डर अगर हाइपर सिक्रीशन हो जाए एड्रिनल कॉर्टेक्स हार्मोन्स के, तो ओवर सिक्रीशन हो जाएगा अगर कॉर्टिसोल के, तो लीड करेगा excess breakdown of body fat या लाइपोलिसिस, क्योंकि फैट के ब्रेकडाउन को ये हेल्प करते हैं। Fat deposit in unusual bodies areas like face और अपर एब्डोमिनल रीजन में, जो करेक्टराइज्ड होते हैं by moon face, fish mouth, buffalo humps. इस कंडीशन को बोलते हैं कसिंग सिंड्रोम या क्यूजिंग सिंड्रोम। फैट अलग-अलग बॉडी के एरिया में क्या हो जाता है, डिपॉजिट हो जाएगा। इसकी वजह से गाल फूला हुआ, अचानक से एक टेढ़ा सा मुंह जिसमें फैट ज़्यादा डिपॉजिट हो गया, दूसरे एरिया में खाली, ये कसिंग सिंड्रोम बोला जाता है। मून फेस या फिश तरह के माउथ देखने को मिलेंगे या बफेलो भैंस जैसा कुबड़ आपको देखने को मिल जाएगा। ये सारे काजेज आपको देखने को मिल सकते हैं इस कंडीशंस में।
नेक्स्ट हम बात करें एड्रिनल मेडुला की। एड्रिनल मेडुला सेंट्रली लोकेटेड होती है। इस ग्लैंड में मेनली जो हार्मोन्स रिलीज होते हैं वो है adrenaline. Adrenaline को एपिनेफ्रिन हार्मोन भी बोलते हैं। दूसरे हार्मोन है नॉर adrenaline, इनको हम नॉर एपिनेफ्रिन बोलते हैं। इसके अलावा कुछ हार्मोन्स और रिलीज होते हैं, कैटाकोलामिन्स, ये हार्मोन्स भी यहाँ से रिलीज होते हैं। इन हार्मोन्स को हम इमरजेंसी, फाइट या फ्लाइट हार्मोन्स बोलते हैं। इनको फोर एस ग्लैंड के नाम से भी मेंशन किया जाता है एड्रिनल मेडुला को, क्योंकि ये शुगर मेटाबॉलिज्म में, साल्ट रिटेनिंग में और सेक्स हार्मोन्स रिलीज करने में, इसके अलावा स्ट्रेस रिएक्शंस को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा इसको हम ट्रिपल एफ ग्लैंड्स भी बोलते हैं, क्योंकि ये फियर, फ्लाइट और फाइट तीन कंडीशन, यानी कि बहुत ज़्यादा जब डर होता है या प्राण पखेरु उड़ने का डर होता है या बहुत ज़्यादा युद्ध की स्तर कंडीशन देखने को मिलती है, उस समय ये हार्मोन्स रिलीज होते हैं। ये अलर्टनेस बढ़ा देते हैं, प्यूपिलरी डायलेट कर देते हैं, प्यूपिल आपका डायलेट हो जाता है, ज़्यादा तेज़ी से आप चीज़ें देख पाते हैं, पाइलो इरेक्शन, बॉडी बिल्कुल स्ट्रेट हो जाती है, स्वेटिंग काज करते हैं ये लार्ज स्टेज में, क्योंकि मेटाबॉलिक रेट को भी ये इंक्रीज कर देते हैं, हार्ट बीट को इंक्रीज करते हैं, स्ट्रेंथ कर देते हैं हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन को और रेट ऑफ रेस्पायरेशन को बढ़ा देते हैं। ये स्टिमुलेट करते हैं ब्रेकडाउन ऑफ ग्लाइकोजन, इसकी वजह से देखने को मिलता है increase concentration of glucose in blood. Blood में ग्लूकोज का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है तुरंत ही, क्योंकि ये ग्लाइकोजन के ब्रेकडाउन में हेल्प करते हैं। इसके अलावा लिपिड और प्रोटीन्स को भी ये तुरंत ब्रेकडाउन करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी की हमें रिक्वायरमेंट होती है उस सडन ड्यूरेशन में। फिर नेक्स्ट ग्लैंड की बात करें हम, पैंक्रियास। पैंक्रियास के दो हिस्से, क्योंकि ये डुअल ग्लैंड के नाम से जानी जाती है। डुअल ग्लैंड इसलिए बोलते हैं क्योंकि डुअल फंक्शन परफॉर्म करती है, एक एंडोक्राइन पार्ट जो हार्मोन्स रिलीज करते हैं और एक एक्सोक्राइन पार्ट जो एंजाइम्स रिलीज करते हैं। ये एंजाइम्स रिलीज करते हैं ऑलमोस्ट 98 टू 99% हिस्सा ये इंक्लूड करते हैं पैंक्रियाटिक एसिनी। ये जो छोटी सी पैकेट लाइक स्ट्रक्चर, ये पूरे की पूरी पैंक्रियाज ग्लैंड है, इसमें एसिनी प्रेजेंस देखने को मिलती है। एसिनी ऑफ पैंक्रियाज, ये वाली जो स्ट्रक्चर्स अटैच्ड है, एक पैंक्रियाटिक एसिनी ये रिलीज करते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम, जिसकी वजह से डाइजेशन देखने को मिलता है। बट इसमें बहुत कम हिस्सा, यानी कि वन टू टू पार्ट इस पूरी ग्लैंड का, ये आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस को इंक्लूड करता है। ये one to two millions numbers पाई जाती हैं और ये फैली होती हैं किसके बीच में, एसिनी के बीच में। इनके पास पाई जाती हैं alpha, beta, delta and PP cells. ये टोटल चार सेल्स होती हैं मेजरली, और इन्हीं सेल्स के बेसिस पे यहाँ पे देखने को मिलता है। लोकेशंस की बात करें तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन के पास ओपन होता है, ड्यूडेनम रीजन में इनकी डक्ट्स एक साथ ओपन करती हैं क्योंकि वहाँ पे एंजाइम्स रिलीज होते हैं। लेकिन डक्टलेस का जो हिस्सा है वो रिलीज करता है अल्फा सेल्स, ग्लूकागॉन हार्मोन्स रिलीज करती हैं और जो बीटा सेल्स होती हैं वो इंसुलिन रिलीज करती हैं। ग्लूकागॉन का जो टारगेट होता है वो होती हैं हिपैटोसाइट सेल्स, यानी कि वो सेल्स जो पाई जाती हैं लीवर्स में, तो लीवर सेल्स को ये कंट्रोल करती हैं। हिपैटोसाइट सेल्स के अलावा एडिपोसाइट यानी कि एडिपोज टिश्यूज जो फैटी एसिड की अगेंस्ट डिपॉजिट सेल्स देखने को मिलती हैं उन पे एडिपोसाइट्स भी फंक्शनेट करती हैं। स्टिमुलेट की बात करें तो ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ये काम क्या करता है, ग्लाइकोजेनोलिसिस, ये ग्लूकोज ग्लाइकोजेनोलिसिस यानी कि ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है। इसके अलावा ग्लूकोनियोजेनेसिस, ये दो कंडीशन परफॉर्म करता है जिसकी वजह से ब्लड के ग्लूकोज लेवल में हाइपरग्लाइसेमिक कंडीशन फॉर्म हो जाती है, यानी कि ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि ये ग्लाइकोजेनोलिसिस परफॉर्म करती है या फिर ग्लूकोनियोजेनेसिस, दोनों परफॉर्मेंस देखने को मिलता है कि ये नॉर्मल ग्लाइकोजन को ब्रेकडाउन करती है और ग्लूकोज है उसको कन्वर्ट करके ग्लूकोनियोजेनेसिस परफॉर्म करती है, तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन से ब्रेकडाउन करके ये परफॉर्मेंस करती है। अब यहाँ पे कंडीशन क्या देखने को मिलती है कि glucose uptake and utilization by the cells, cells से ग्लूकोज का अपटेक और यूटिलाइजेशन बढ़ा दिया जाता है, ये कम देखने को मिलता है इसमें। सेल्स से अपटेक और यूटिलाइजेशन सेल का ये घटा देती है, जबकि इंसुलिन क्या करते हैं, ग्लाइकोजेनेसिस यानी कि जो ग्लूकोज है इसको कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, ग्लाइकोजन में। तो ग्लाइकोजन के कन्वर्जन की वजह से ग्लूकोज क्या हो गया, कम हो जाता है। हाइपरग्लाइसेमिक हार्मोन्स बोले जाते हैं इंसुलिन के। ये यूटिलाइजेशन बाय द सेल और ग्लूकोज के अपटेक को बढ़ा देते हैं। डिसऑर्डर पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे मेनली देखने को मिलता है diabetes mellitus. Diabetes mellitus caused होता है अगर लॉन्ग टाइम ड्यूरेशन तक हाइपरग्लाइसेमिया की कंडीशन बनी रहे, यानी कि ग्लूकोगान प्रॉपर फंक्शनेट करता रहे और ग्लूकोज का अपटेक कम हो जाए और बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाए, इस कंडीशन को हाइपरग्लाइसीमिया बोलते हैं। अगर ये लगातार बनी रहती है तो इसकी वजह से बॉडी में डायबिटीज़ मिलेटस हो जाता है। करेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो ग्लूकोज लॉस देखने को मिलता है यूरिन में, इसके अलावा कीटोन बॉडीज़ का फॉर्मेशन होने लगता है ड्यूरिंग द diabetes mellitus. इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो इंसुलिन की थेरेपी दी जाती है, इंसुलिन के इंजेक्शंस और इंसुलिन हार्मोन दिए जाते हैं जिनसे ये करेक्ट किए जा सकते हैं। अगले पैटर्न की बात करें तो हमारे पास देखने को मिलेंगे gonads.
Gonads primary sex organs होते हैं, forms gamete and secrete hormones. Primary sex organ का काम है गैमीट्स फॉर्मेशन करना और हार्मोन सिक्रीट करना। चूँकि हमें मतलब है हार्मोन्स है तो हम हार्मोन्स की बात करेंगे। मेल में अगर हम बात करें तो स्क्रोटल सैक्स ये बॉडी के बाहर पाए जाते हैं। फीमेल में ओवरी जो बॉडी के एब्डोमेन के अंदर पाई जाती है। एब्डोमेन के अंदर दो हिस्से देखने को मिलेंगे, एक ओवेरियन फॉलिकल और एक corpus luteum. Ovarian follicle oestrogen hormones release करते हैं, जबकि corpus luteum progesterone hormones release करते हैं। हम अपनी बॉडी में बात करें तो आउटसाइड स्क्रोटल सैक में लेडीज सेल और इंटरस्टिशियल सेल्स, दो सेल्स मेजरली पाई जाती हैं। इनका काम androgen mainly testosterone hormone produce करना देखने को मिलता है। ये टेस्टिस रीजन होते हैं, यहीं पे प्रेजेंट देखने को मिलती है आपको लेडीज सेल्स की, और मेनली ये ही टेस्टोस्टेरॉन जैसे हार्मोन्स को रिलीज करने में हेल्प करते हैं। फीमेल बॉडी में या बॉडी के अंदर कैविटी पाई जाती है। ये हिस्सा आपको देखने को मिलता है यूटेरस का, और यहाँ पे ओवरीज पाई जाती हैं। यही ओवरीज मेनली आपको हार्मोन्स रिलीज करती हैं। दो टाइप्स ऑफ हार्मोन्स आपको रिलीज देखने को मिलेंगे, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन। इनके फंक्शंस की बात करें तो टेस्टोस्टेरॉन का जो फंक्शन होता है ये काम करता है मैचुरेशन और development of male accessory sex organ, stimulate करना स्पर्मेटोजेनेसिस को, इसके अलावा सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे एक्ट करना और इन्फ्लुएंस करना मेल सेक्सुअल बिहेवियर लिबिडो के लिए, यानी कि कपलेट के लिए फॉर्म करने के लिए, मैसेज सिग्नल में मतलब दिमाग के थ्रू सेक्सुअल बिहेवियर के अगेंस्ट उत्तेजना डेवलप करने के लिए ये हार्मोन्स रिस्पॉन्सिबल होता है। इसके अलावा स्टिमुलेट करना मस्कुलर ग्रोथ को, growth of the facial and axillary hairs यानी कि आर्मपिट के हेयर, इसके अलावा एग्रेसिवनेस और low pitch of the voice इन्हीं हार्मोन्स की वजह से मेल बॉडी में देखने को मिलती है। ये प्रोड्यूस करते हैं एनाबॉलिक यानी कि सिंथेटिक इफेक्ट ऑन प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म पे। जबकि हम बात करें अगर एस्ट्रोजन की तो ये ग्रोथ और activity of female secondary sex organs के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसके अलावा ये फॉलिकल्स के ग्रोइंग स्टिमुलेशन में, डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं, सेक्सुअल बिहेवियर को रेगुलेट करते हैं। इसके अलावा secondary sex character like mammary gland के फॉर्मेशन में, हाई पिच वॉइस की इनके थ्रू कंट्रोल किया जाता है। प्रोजेस्ट्रॉन की बात करें तो ये प्रेगनेंसी को सपोर्ट करते हैं, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो जाइगोट के इम्प्लांटेशन में हेल्प करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं formation of alveoli, store milk and secretion of the milk. ये मैमरी ग्लैंड में एल्वियोलाई के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं, जहाँ पे मिल्क स्टोर होता है और मिल्क सिक्रीशन में या ऑक्सीटोसिन के साथ सपोर्टिव नेचर सोन करते हैं। इनके पैटर्न की बात करें तो ये सारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स हमारे सिलेबस की ख़त्म होती हैं, बट फिर भी कुछ ग्लैंड्स ऐसी होती हैं जो फंक्शनेट करती हैं। इनके सिमिलरिटीज़ हम बात करें hormones of the heart, kidney and gastrointestinal tract. Heart की एट्रियल वॉल से एक हार्मोन रिलीज होता है A N F, atrial natriuretic factor. जब ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उस समय ब्लड वेसल्स को ये क्या करते हैं, डायलेट कर देते हैं। ए डी एच के जस्ट एंटागोनिस्टिक होते हैं ये हार्मोन्स, ब्लड वेसल्स को डायलेट करते हैं, इसकी वजह से ब्लड प्रेशर क्या होता है, घट जाता है। दूसरा है जक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर सेल्स यानी कि जे जी सेल्स, ये किडनी के जे जी ए यानी कि जक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर अपरेटस के थ्रू रिलीज होती हैं। एरिथ्रोपोएटिन पेप्टाइड हार्मोन्स रिलीज करती हैं, ये स्टिमुलेट करते हैं एरिथ्रोपोएसिस यानी कि आरबीसी के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। Next, endocrine cells in the different part of the gastrointestinal tract. Gastrointestinal tract यानी कि समराइज्ड फॉर्म में जीआईटी लिखते हैं। जीआईटी ये भी, ये भी, ये भी, ये सब क्या होते हैं, जीआईटी यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के हार्मोन्स हैं। यहाँ पे हम बात करें तो रिलीज करते हैं सबसे पहले गैस्ट्रिन हार्मोन। ये गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पे वर्क करता है, स्टिमुलेट करता है सिक्रीशन ऑफ एचसीएल और पेप्सिनोजन जो हेल्प करता है प्रोटीन के ब्रेकडाउन में। जीआईपी गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड, ये गैस्ट्रिक सिक्रीशन को रोकने में हेल्प करता है और उनकी मोटिलिटी को स्टॉप करता है, तो एक बढ़ाने में, दूसरा घटाने में। कॉलिसिस्टोकाइनिन ये भी एक हार्मोन होता है, एक्सोक्राइन पार्ट ऑफ पैंक्रियाज का होता है और गाल ब्लैडर पे भी देखने को इनका फंक्शन मिलता है। ये स्टिमुलेट करते हैं सिक्रीशन ऑफ पैंक्रियाटिक एंजाइम और बाइल जूस, ताकि बाइल जूस और पैंक्रियाटिक एंजाइम दोनों प्रॉपरली रिलीज हो सके। इसको कौन कंट्रोल करता है? कॉलिसिस्टोकाइनिन हार्मोन जो एंडोक्राइन सेल्स के थ्रू रिलीज होता है। इसके अलावा एक और है सिक्रेटिन, नाम में ही है सिक्रीशन, तो ये एक्सोक्राइन पार्ट ऑफ पैंक्रियाज के बाकी हार्मोन्स को सिक्रीट करने में हेल्प करता है। इसके अलावा वाटर और बाइकार्बोनेट।
के फर्दर सिक्रीशन को ये स्टिमुलेट करता है। अगला नॉन एंडोक्राइन टिश्यूज़ की बात करें तो ये ग्रोथ फैक्टर रिलीज करते हैं। नॉर्मल ग्रोथ के लिए, रिपेयर के लिए कहीं सेल डैमेज हुई है तो उसके लिए, और इसके अलावा रीजनरेशन ऑफ टिश्यूज जैसे लीवर सेल्स कभी डैमेज हो जाती हैं तो वापस से रीजनरेट कर सकती हैं, वो नॉन एंडोक्राइन टिश्यूज़ के थ्रू कंट्रोल किए जाते हैं। तो अब बात कर लेते हैं ये जो हार्मोन्स अलग-अलग ग्लैंड से रिलीज हुए, इनके क्या टाइप पॉसिबल हैं। तो हाँ, ये केमिकल नेचर ऑफ हार्मोन्स के हम देखने को पाते हैं कि हार्मोन्स हमारे पास दो टाइप्स के देखने को मिलते हैं। पहले होते हैं वाटर सॉल्युबल जो पानी में घुल जाते हैं, और दूसरे होते हैं लिपिड सॉल्युबल। वाटर सॉल्युबल में हमें देखने को मिलेंगे एमाइन या प्रोटीनेसियस के हार्मोन जो पेप्टाइड बॉन्ड्स के साथ बने होंगे, जैसे एमाइन हार्मोन्स इपिनेफ्रिन और नॉरएपिनेफ्रिन जो रिलीज हो रहे थे कहाँ से, एड्रिनल मेडुला से। पेप्टाइड और प्रोटीन हार्मोन्स ये oxytocin, vasopressin, ADH, MSH, PTH, TSH और एफएसएच, ये सब आपको देखने को मिल रहे थे कहाँ पे, pituitary ग्लैंड के हार्मोन। ये पेप्टाइड और प्रोटीन्स के हार्मोन्स देखने को मिलते हैं। स्टेरॉयड हार्मोन्स और थायराइड हार्मोन्स। थायराइड हार्मोन्स तो सिंपली थायरॉक्सिन होंगे, लेकिन स्टेरॉयड हार्मोन्स की बात करें तो mineralocorticoids, glucocorticoid, testosterone, oestrogen and progesterones, ये जो ओवरी के हार्मोन्स आपको देखने को मिले। इसके अलावा आपको एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन्स हैं, ये स्टेरॉयड इन नेचर होते हैं। ये टाइप्स आपके हार्मोन्स देखने को मिलते हैं। इनके फंक्शंस के बेसिस पे अगर हम बात करें तो वाटर सॉल्युबल हार्मोन वो हैं जो मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर के साथ normally not enter the targeted cells, ये टारगेट सेल के पास नहीं जाते हैं। ये कहाँ पे होते हैं, सिर्फ मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर, क्योंकि मेम्ब्रेन्स के पास पाई जाती हैं रिसेप्टर्स, यहीं पे मेम्ब्रेन पे रिसेप्टर्स प्रेजेंट होंगे तो इनको सेल्स के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट जनरेट सेकेंडरी मैसेंजर, ये पहुंचते हैं सेकेंडरी मैसेंजर डिलीट, अ, मतलब जनरेट करते हैं। Example cyclic GMP, guanosine monophosphate, इसको हम सीजीएमपी बोलते हैं, cyclic adenosine monophosphate, IP three, inositol triphosphate, calcium ion etcetera. ये क्या है, सेकेंडरी मैसेंजर्स हैं। पहले हार्मोन्स आएगा और फिर सेकेंडरी मैसेंजर भेज देगा, जिसकी वजह से सेलुलर मेटाबॉलिज्म रेगुलेट कर दी जाएगी। तो ये है हार्मोन आया मेम्ब्रेन के पास, मेम्ब्रेन के पास रिसेप्टर्स प्रेजेंट थे। एग्जाम्पल एफएसएच की बात कर रहे हैं, ओवरी की सेल मेम्ब्रेन्स पे आएगा, पहले रिस्पॉन्स काज करेगा, सेकेंडरी मैसेंजर जनरेट करेगा साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट या कैल्शियम आयन, फिर इसके बायोकेमिकल रिस्पॉन्स देखने को मिलेंगे और बायोकेमिकल रिस्पॉन्स के बाद फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स दिखेगा और ओवरी में आपको ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। अगले पैटर्न की बात करें तो लिपिड सॉल्युबल हार्मोन्स, ऐसे हार्मोन जो इंटरेक्ट करते हैं इंट्रासेलुलर, जो सेल के अंदर घुस जाते हैं, रिसेप्टर्स उनके कहाँ हैं? सेल के अंदर हैं। स्टेरॉयड आयोडोथायरोनिन की हम बात कर रहे हैं, स्टेरॉयड हार्मोन्स हो या थायरॉक्सिन के हार्मोन्स हो, ये रेगुलेट करते हैं जीन एक्सप्रेशन या क्रोमोसोम्स के function by interaction of hormone receptor complex with the genome. ये सीधे जीनोम से कनेक्ट करते हैं। Cumulative biochemical action result in physiological and development effect, दोनों का मिला जुला एक्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। सबसे पहले ये इंटर करते हैं hormones, example oestrogen, uterine cell membrane है, ये सिर्फ सरफेस पे नहीं आए, ये कहाँ गए? सीधे न्यूक्लियस की मेम्ब्रेन के अंदर, ये बाहर भी नहीं रुके, कहाँ गए? न्यूक्लियस मेम्ब्रेन के अंदर जो आपके क्रोमोसोमल सीक्वेंस हैं वहाँ पे हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स पाए जाएंगे, हार्मोन्स के साथ जुड़ेंगे और उसके बाद आपके जीनोम सीक्वेंस में ये चेंजेस काज करेंगे। जीनोम ये एमआरएनए फॉर्मेशन करेगा और एमआरएनए फर्दर प्रोटीन्स, और प्रोटीन्स की वजह से फिजियोलॉजिकल रिस्पांस आपको देखने को मिलेंगे और टिश्यू की ग्रोथ और डिफ्रेंसिएशन आपको देखने को मिलेगी। तो हार्मोन्स दो मेनली टाइप्स के एक्शन परफॉर्म करते हैं, एक मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर में और दूसरे कौन से, अंदर इंटर करने के बाद। तो इंट्रासेलुलर रिसेप्टर जो होते हैं वो कहाँ पे, न्यूक्लियस के अंदर पाए जाते हैं। हार्मोन रिसेप्टर टारगेट टिश्यू के लिए ही भेजे जाते हैं। Each receptor is specific to one hormones only. Hormones act करते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर और सेल के अंदर नहीं इंटर करते हैं। कहाँ पे? जब ये वाटर सॉल्युबल होते हैं, लेकिन जब ये फैट सॉल्युबल होते हैं तो ये कहाँ पहुँच जाते हैं? Inside the nucleus. अब हम बात करें हार्मोन्स की क्लासिफिकेशन की, तो स्टेरॉयड और आइडोथायरोन कैसे थे? इंट्रासेलुलर यानी कि न्यूक्लियर रिसेप्टर से बाइंड कर रहे थे, जबकि एमिनो एसिड के पेप्टाइड्स के यानी कि इपिनेफ्रिन, इंसुलिन, ये सब किससे बाइंड कर रहे थे? एक्स्ट्रा सेलुलर या मेम्ब्रेन बाउंड रिसेप्टर के साथ ये जुड़ के रह जा रहे थे। अब ये क्या है? दोनों हार्मोन रिसेप्टर तो कॉम्प्लेक्स बनाएंगे ना, ये जो इंट्रासेलुलर था ये इंटरेक्ट करता है किसके साथ? जीनोम के साथ, और जीन एक्सप्रेशन रेगुलेट करता है क्रोमोसोम के फंक्शंस को। उसके बाद बायोकेमिकल चेंजेस आते हैं। जबकि एक्स्ट्रा सेलुलर वाले क्या करते हैं? Secondary messenger, cyclic C A M P, I P three या कैल्शियम आयंस रिलीज करते हैं टारगेट सेल्स के पास, और फिर इनका मिला जुला इफेक्ट देखने को मिलता है कि फिजियोलॉजिकल डेवलपमेंट या चेंजेस आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये आपको यहाँ पे सेगमेंट देखने को मिलते हैं। डिसऑर्डर्स की बात करें तो dwarfism ग्रोथ हार्मोन की कमी की वजह से, गिग्नेटिज्म ज़्यादा सिक्रीशन की वजह से ग्रोथ हार्मोन, acromegaly एक पर्टिकुलर ओवर सिक्रीशन देखने को मिलता है ग्रोथ हार्मोन का ही, यानी कि सोमेटोट्रोपिन हार्मोन्स का, ये कब? अर्ली एज में ना देख करके मिडिल एज में देखने को मिलता है। डायबिटीज इंसिपिडस की बात करें तो एडीएच हार्मोन की डिफिशियंसी की वजह से, क्रेटिनिज्म की बात करें तो थायराइड हार्मोन्स की एम्ब्रियो में कमी देखने को मिल जाती है। Myxoedema deficiency of thyroid hormones adulthood में देखने को मिलता है। सिंपल ग्वाइटर आयोडीन की कमी की वजह से, एक्सोप्थैल्मिक ग्वाइटर ज़्यादा सिक्रीशन ऑफ थायराइड हार्मोन की वजह से, टिटेनी डिफिशियंसी ऑफ पैराथार्मोन्स की वजह से देखने को मिलेगी। ऑस्टियोपोरोसिस एक कंडीशन देखने को मिलती है जिसमें हड्डियां वीकन हो जाती हैं जब पैराथार्मोन ज़्यादा सिक्रीट हो जाता है। डायबिटीज़ मिलेटस की बात करें तो डिफिशियंसी ऑफ इंसुलिन की वजह से ये डिजीज़ आपको देखने को मिल जाती है। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं आपके। एक है हेट्रोक्राइन ग्लैंड। हेट्रो का मतलब मल्टीपल्स, हेट्रो हम यूज करते हैं अलग-अलग डिफरेंट, तो यहाँ पे देखने को मिलते हैं वो ग्लैंड जो एंडोक्राइन ग्लैंड के साथ-साथ हार्मोन सिक्रीशन में हेल्प करती हैं। जैसे अभी हमने पढ़ा heart, kidney as well as कुछ और फंक्शन भी परफॉर्म कर रही होती हैं, उनको हम हेट्रोक्लाइन ग्लैंड्स बोलते हैं। जैसे पैंक्रियाज हैं, gonads हैं, जीआई म्यूकोसा है एंड गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल म्यूकोसा सेल्स की बात कर रहे हैं हम, और किडनी की। ये कॉन्ट्रे करते हैं थायराइड ड्वार्फ या केरेटिन्स को, the pituitary dwarf that have a normal mental development and the proportionate body. अगर हम बात करें अगली डिजीज़ है एक सिमन डिजीज़। सिमन डिजीज़ एक ऐसी कंडीशन है due to atrophy of the anterior lobe of the pituitary gland. Pituitary gland का एंटीरियर लोब में अगर कमी देखने को मिलती है या कुछ समस्या देखने को मिलती है तो डिजीज़ काज होती है Simmonds disease. Growth hormones stimulate करता है लीवर को और फॉर्म करता है somatomedins, insulin like growth factors. ये somatomedins have potent effect on bone growth, हड्डियों की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है। हार्ट की अगर हम बात करें तो हार्ट में साइक्लिक गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट के पास एंटागोनिस्टिक इफेक्ट देखने को मिलता है साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट के कंपैरिजन में। ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट को मीडिएट करता है एड्रेनालिन के रिस्पॉन्स पे, जबकि सी जी एम पी क्या करता है, मसल कॉन्ट्रैक्शन को स्टॉप कर देने में काम करता है is response to the acetylcholine. Acetylcholine के अगेंस्ट ये रिस्पॉन्स काज होता है। सी जी एम पी यूज किया जाता है as an second messenger in A N P and nitric oxide. Pituitary tumour cause होता है due to the visual Pituitary tumour काज कर सकता है विजुअल प्रॉब्लम्स, क्योंकि ये एक्स्ट्रा प्रेशर एग्जर्ट करते हैं ऑप्टिक कियाज्मा पे। कियाज्मा जंक्शन पॉइंट जहाँ पे आईज हमारी विजन फॉर्म कर रही होती हैं और इसकी वजह से इफेक्ट कर देता है ये ट्रांसमिशन ऑफ साइट इम्पल्सेस में। इम्पल्स जो देखने के लिए जनरेट हो रहे थे उनमें समस्याएं देखने को मिल जाती हैं। कॉर्टिसोल हार्मोन्स जो एड्रिनल कॉर्टेक्स के होते हैं वो हेल्प करते हैं maintain of the body in the living condition and recover it from the severe effects of stress reactions. इसकी वजह से इंक्रीज आउटपुट ऑफ कॉर्टिसोल देखने को मिलता है। वो कैसा होता है? लाइफ सेविंग होता है। कब? एक शॉक कंडीशन में। So it is known as life saving hormone. तो लाइफ सेविंग हार्मोन कौन सा होता है हमारा? कॉर्टिसोल देखने को मिल जाता है। अमाउंट ऑफ कॉर्टिसोल और एसीटीएच ब्लड में is maximum in the morning and minimum in the early part of the night. जैसे जैसे रात होती है इसका अमाउंट घट जाता है। सिक्रीशन थायमीन का डिक्रीज करता है न्यूरोमस्कुलर ट्रांसमिशन। इसकी वजह से हाइपर सिक्रीशन ऑफ थायमीन, अगर थायमीन का अमाउंट बढ़ जाता है तो इसकी वजह से मायस्थेनिया ग्रेविस एक ऐसी डिजीज काज होती है जिसकी वजह से एंटीबॉडीज़ अगेंस्ट रिसेप्टर फॉर्म हो जाती हैं और ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को ब्लॉक कर देता है। इसकी वजह से मैसेज मसल्स तक नहीं पहुंच पाता है और फिर मसल्स प्रॉपरली फंक्शनेट नहीं कर पाते हैं। कंडीशंस की बात करें तो सिनर्जेस्टिक हार्मोन्स, ऐसे हार्मोन्स दो हार्मोन्स कंप्लीमेंट करते हैं एक दूसरे को, मतलब एक काम कर रहा है तो दूसरा उसके साथ आता है कि हाँ चलो हम साथ में वर्क करेंगे, सपोर्ट करने वाले हार्मोन्स जैसे इंसुलिन और ग्रोथ हार्मोन्स। थायरॉक्सिन के पास इनके सिनर्जिस्टिक इफेक्ट देखने को मिलते हैं बॉडी ग्रोथ के लिए। दूसरा oestrogen, progesterone, prolactin and oxytocin, ये एक साथ एक ही मैनर में वर्क करते हैं, मैमरी ग्लैंड के फिजिकल ग्रोथ में हेल्प करते हैं और मिल्क सिक्रीशन तक का इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। तो ये आपस में सिनर्जेटिक पैटर्न की एक के बाद एक के बाद एक प्रॉपर फंक्शन करेगा। अगला पैटर्न है एंटागोनिस्टिक हार्मोन्स। ये अपोजिट दो हार्मोन्स जो अपोज करते हैं एक दूसरे के एक्शन को, उनको बोलते हैं हम एंटागोनिस्टिक। जैसे इंसुलिन ब्लड ग्लूकोज लेवल को घटाने का काम करता है तो ग्लूकागॉन बढ़ाने का। कैल्सीटोनिन हार्मोन्स की बात करें तो कैल्शियम लेवल घटाने का, और पैराथायरॉयड हार्मोन्स की बात करें तो ये बढ़ाने का काम करते हैं। ऐसे ही मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स और मेलेटोनिन। मेलेटोनिन हार्मोन्स आपका पिगमेंटेशन करने में हेल्प करता है, घटाने में, और एमएसएच उसको बढ़ाने में हेल्प करता है। इसके बाद हम diabetes की बात करें तो type one diabetes, insulin dependent diabetes mellitus.
Type two diabetes, non insulin dependent diabetes mellitus, दो टाइप की ये देखने को मिलेंगी। पहली कंडीशन में डायबिटीज़ टाइप वन में डिफिशियंसी हो जाती है इंसुलिन की वजह से, इंसुलिन थेरेपी से इसको ट्रीट किया जा सकता है, ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर नहीं होता है। लेकिन टाइप टू की बात करें तो इनिशियली ये डिक्रीज होता है sensitivity of receptor of the target tissues to the metabolic effect of the insulin. Insulin के इफेक्ट को ही कम कर दिया जाता है, इसकी वजह से sensitivity to insulin is often called insulin resistant. अब इंसुलिन के अगेंस्ट सेंसिटिविटी अगर सेल्स की नहीं है तो वो क्या हो जाती हैं, इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाती हैं। एक डिजीज कंडीशन यहाँ पे फॉर्म होती है insulin shock. At the time of physical labour और फास्टिंग, जब आप व्रत रह रहे होते हैं, फास्ट कर रहे होते हैं, if the diabetic patient take an insulin injection, अगर डायबिटीज़ का पेशेंट उस कंडीशन में एक इंसुलिन का इंजेक्शन ले ले, कब? जब फिजिकल लेबर वर्क कर रहा हो, बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क कर रहे हो और फास्टिंग हो, व्रत हो, तो अंदर ऑलरेडी शुगर की कमी होगी। Sugar level in the blood reduce quickly up to the forty M G per hundred M L of the blood. इस कंडीशन को इंसुलिन शॉक बोलते हैं। Patient may be unconscious और इवन मे बी डाई। उस कंडीशन में पर्सन डेड भी हो सकता है या फिर बेहोशी की स्टेज को ऑब्टेन कर सकता है। तो ये क्रिटिकल कंडीशंस देखने को मिलती हैं। ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है, केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन। उम्मीद है अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत ही आसान सा चैप्टर था, बहुत ही सिंपल और सरल भाषा में हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। अगर किसी तरह की कोई डाउट या कुछ प्रॉब्लम रह रही है तो वीडियो को वापस से आप रिपीट करके देख लीजिएगा। किसी तरह का सुझाव देना चाहते हैं तो नीचे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया गया है, आप डायरेक्टली जुड़ सकते हैं, या कमेंट बॉक्स ओपन है वहाँ से भी आप डायरेक्टली हमसे संपर्क कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा ताकि वो भी इसका सिंगल पैटर्न पे बेनिफिट ले सकें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अभी के लिए इतना ही। जय हिंद।